Hello बच्चों, क्या हालचाल, कैसे चल रही है पढ़ाई? तो आज के इस वीडियो में यार हम लोग डिस्कस करने वाले हैं JEE Advanced 2019 का paper 2 का सेक्शन 1। एक पार्ट ऑलरेडी आ चुका है इसका सेक्शन 1 का, जिसमें कि हमने टोटल 4 क्वेश्चन किए थे और हमने देखे थे कि लेवल ऑफ द क्वेश्चन किस तरीके के थे। हर एक ऑप्शन को हमें सॉल्व करके देखना पड़ता है। तो मल्टीपल करेक्ट की यही खास बात है, मल्टीपल करेक्ट में वो लोग टाइम वेस्ट करवाते हैं तुम्हारा, ठीक है। तो तुम्हें बहुत ही स्ट्रेटेजिकली चलना पड़ेगा एग्जाम में। मल्टीपल करेक्ट में ऐसा नहीं है तुम पार्शियल मार्किंग के पीछे भागो, कभी भी रॉन्ग आंसर टिक मत करो। एंड मैं एक ट्रिक बताऊंगा कि मल्टीपल करेक्ट में वही सारे ऑप्शंस को फटाफट सॉल्व करो जो फटाफट इजीली सॉल्व होने वाले हैं। ऐसे ऑप्शन जिसमें बहुत टाइम लगने वाला है सॉल्व करने में, उसमें टाइम वेस्ट नहीं करने का, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करेंगे। उसके पहले मैं बता दूं कि जो लोग भी इस चैनल पे नए हैं उनके लिए इस चैनल पे JEE Maths की तैयारी होती है। Class 9th, 10th, 11th, 12th dropper के बच्चे आराम से आके पढ़ सकते हैं आप मैथ्स। जैसे तुम होम पे आओगे तो नीचे दिखेगा तुम्हें अपलोड सेक्शन, उसके नीचे जाओगे तो तुम्हें दिखेगा revision series for JEE Main and JEE Advance, जिसमें कि मल्टीपल प्लेलिस्ट है ऑलरेडी। एक प्लेलिस्ट तुम्हें मिलेगा JEE Advance previous year question, जिसमें कि अभी तक तो 2011 से लेकर के 2019 अभी चल रहा है, लेकिन इसके पहले वाले भी आने वाले हैं वीडियो, 2010 वाले, 2009 वाले, 2007 वाले, ये सब कुछ आएंगे। एंड इसके बाद वाले भी आते ही रहेंगे इस प्लेलिस्ट में। और इसमें हमने एक एक क्वेश्चन को बहुत ही डिटेल में डिस्कस किया है, ठीक है। उसके बाद तुम्हें दिखेगा JEE Main previous year paper, then तुम्हें दिखेगा लेट्स क्रैक JEE Main का एक प्लेलिस्ट, जिसमें कि हमने ऑलरेडी JEE Main level के क्वेश्चन सॉल्व किए हैं। हर एक वीडियो में एक क्वेश्चन सॉल्व करा है, उसका कॉन्सेप्ट भी पढ़ा है। उसके बाद तुम्हें दिखेगा chocolate problem series. Chocolate problem series में बेसिकली क्या है कि एडवांस लेवल के हमने क्वेश्चन लिए हैं, जिसमें कि मल्टीपल चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट यूज हो रहे हैं एक साथ, एंड उसको सॉल्व किया हर एक वीडियो में। देन तुम्हें दिखेगा foundation builder course for IIT JEE। इसमें हमने हमारा टारगेट रखा है कि जो भी JEE Advanced level तक जो भी चैप्टर्स हैं उसको हम लोग कवर करेंगे एंड सारे चैप्टर्स का बेसिक कवर कर लेंगे बेसिकली। तो अगर नाइन्थ टेंथ में ही बच्चे बेसिक्स पढ़ ले सारे चैप्टर्स का, तो जब वो इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में जाएंगे तो उसके लिए बहुत ही ईजी हो जाएगा और ईजी हो जाएगा क्रैक करना JEE। तुम ऑलरेडी देख रहे होगे मल्टीपल प्लेलिस्ट यहाँ पे बने हुए हैं एंड तुम्हें पता करना है कि कौन कौन से चैप्टर इंक्लूड होंगे, तो तुम ये पहला वाला वीडियो देख सकते हो, इससे तुम्हें पता चल जाएगा कौन कौन से चैप्टर मैं इंक्लूड करने वाला हूँ यहाँ पे। एंड यहाँ पे बहुत सारे प्लेलिस्ट ऑलरेडी बन चुके हैं और भी आने वाले हैं जैसे ही JEE Advanced का एग्जाम हो जाएगा तो, ठीक है। तो इस वीडियो के एंड में मैं टिप भी बताऊंगा कि अब 7 डेज बचा हुआ है तो तुम किस तरीके से JEE Advanced की तैयारी कर सकते हो। चलो, तो हमने यार सेक्शन 1 का कुछ क्वेश्चंस ऑलरेडी सॉल्व कर रखे हैं पार्ट 1 में। उसके बाद हम लोग सॉल्व करने वाले हैं पार्ट 2 में उसके आगे वाले क्वेश्चंस। तो यहाँ पे क्वेश्चन आ गया हमारे सामने एंड क्वेश्चन में क्या बोला गया पढ़ लेते हैं, समझो बात को। बोला गया देयर इज अ फंक्शन, उन्होंने एक फंक्शन डिफाइन की sine of pi x divide by x square, and ये फंक्शन उन्होंने डिफाइन किया, उसका डोमेन फिक्स कर दिया कि भाई एक्स ग्रेटर देन 0 में ही डिफाइन करेंगे, even x not equal to 0।
मतलब जीरो या जीरो के आगे ही फंक्शन डिफाइन कर रहे हैं। देन उन्होंने बोला कि x one, x two, x three, x n, और ये सारे नंबर्स बड़े हैं, मतलब सबसे छोटा एक्स वन, उसके बाद वाला एक्स टू, उसके बाद वाला x three. Okay, be all the points of local maximum, x I local max के लिए है, ठीक है, and y one, y two, y three, y one local minimum के लिए है, वाई आई बेसिकली मिन के लिए। बस ये याद रखना है तुम्हें, ठीक है, ताकि कंफ्यूजन क्रिएट ना हो। Then which of the following option is और are correct. X one Y one के बारे में बात की गई है, x n plus one x n, तो x n belongs to this, x n minus y n, ये सारी बात की गई है। तो बेसिकली ये सारे ऑप्शंस तो तब सॉल्व हो जाएंगे तुरंत अगर मैंने ये फाइंड आउट कर लिया कि ये जो लोकल मैक्सिमा वाला पॉइंट एंड लोकल मिनिमा वाला पॉइंट है ये कौन सा है, और लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा किससे फाइंड आउट करते हैं तो तुम्हें पता होना चाहिए। तो तुम एग्जाम में फटाक से क्या करोगे, फंक्शन गिवन होगा, फंक्शन गिवन होगा साइन पाई एक्स, एक second, sine pi x divide by x square, यही फंक्शन गिवन है। इसको मैं फिर से लिख देता हूँ, गंदा सा लिखा गया यार, पेन काम नहीं कर रहा है लग रहा है, करेगा पेन काम करेगा, काम करेगा, ऐसे कैसे नहीं करेगा। ओके, एफ एक्स आ गया, कैसे निकालते हैं बताओ सर, एफ डैश एक्स निकाल दो ना। एफ डैश एक्स कैसे निकालोगे सर, इसका स्क्वायर किया, इसको जैसे का तैसा छोड़ा, साइन पाई एक्स का डिफ्रेंशिएशन, साइन का differentiation cos, cos pi x, लेकिन एक पाई बाहर आएगा क्योंकि पाई एक्स का भी डिफ्रेंशिएशन होगा, माइनस साइन पाई एक्स को जैसे का तैसा रहने दो, एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन करो two x into sine pi x, ये तुम्हारा एफ डैश एक्स आ गया। अब तुम्हें चेक करना है कि यार ये एफ डैश एक्स जीरो कहाँ कहाँ पे हो रहा है। तो एफ डैश एक्स जीरो कहाँ कहाँ पे हो रहा है उसके लिए हमने चेक किया, तो पहली बात हमने देखा कि यार ये तो एक्स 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 हर जगह से कट रहा है, तो ये pi x cos pi x बचा, minus two into sine pi x बचा, divide by x cube, x x x उड़ा दिया हमने। अभी इसका साइन चेंज देखेंगे, ऑब्वियस सी बात है बहुत सारे पॉइंट आने वाले, क्यों, क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन इन्वॉल्व है ना। Okay, then we can see f dash x is equal to, अब देखो इसको ध्यान से देखने की बात है, ठीक है, f dash x is equal to, दो चार तरीका होता है, ठीक है, सिंस हमें साइन चेंज देखना है, साइन चेंज देखना है, पहले तो हम लोग इसको जीरो से इक्वेट करेंगे, तो एफ डैश एक्स जीरो कहाँ पे हो रहा है वो कैलकुलेट करते हैं। जब जीरो कहाँ पे हो रहा है वो कैलकुलेट करने जाएंगे तो we will see pi x into cos pi x is equal to two sine pi x. Okay, then from here we can see sine x upon cos, Tan pi x basically pi x by two के बराबर है, है कि नहीं? ओके, यही है ना, नीचे देख लो। हाँ, डिफ्रेंसिएशन हमने सही किया है, pi x sine pi x रह गया ऐसे का जैसा, एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंसिएशन टू एक्स, देन ये सब ठीक है। ओके, तो tan pi x is equal to pi x by two को सॉल्व करना है तुम्हें, तो इसके तो बहुत सारे सॉल्यूशन आएंगे, ऑब्वियस सी बात है। कैसे सॉल्व करोगे? टेन पाई एक्स का अलग ग्राफ बनाओगे, पाई एक्स बाई टू का अलग से ग्राफ बनाओगे। सिंस हमें सिर्फ पॉजिटिव डायरेक्शन बनाना है तो मैं क्या कर रहा हूँ, एकदम यहाँ पे वाई एक्सिस ले रहा हूँ ताकि मैं ज़्यादा ग्राफ बना पाऊँ, ठीक है, ताकि मुझे x one y one x two y two सब कुछ दिखे अच्छे से। देन आई कैन से कि भाई ये जीरो है। ओके, अब टेन के बारे में देखो, जैसे ही एक्स की वैल्यू पाई बाई टू हो जाए, जैसे ही एक्स की वैल्यू पाई बाई टू हो जाए टेन के अंदर, तो उस टाइम पे टेन अनडिफाइंड होगा। तो कहाँ कहाँ पे अनडिफाइंड हो रहा है बस वो देख रहे हैं। Odd multiple of pi by two पे होता है, odd multiple of pi by two, तो बेसिकली ये one by two, three by two, मतलब one by two, three by two, five by two, seven by two, nine by two, eleven by two, ऐसे सारे पॉइंट्स पे क्या होगा, तुम बोलोगे डिसकंटिन्यूअस होगा, क्योंकि टेन का ग्राफ बना रहे हैं हम लोग। तो यहाँ वन बाई टू ये सब क्यों लिया, क्योंकि ऑलरेडी उसके अंदर पाई है ना, ऑलरेडी पाई ऑलरेडी फिक्स कर दिया उन्होंने। ऐसे नहीं तो बनाते थे हम लोग pi by two, three pi by two ऐसे बनाते थे, लेकिन पाई तो ऑलरेडी उसमें है, तो अब एक्स की वैल्यू तो यही हो सकती है, ठीक है। देन वी विल सी कि ग्राफ कुछ ऐसा आएगा, यहाँ से इधर, देन यहाँ से यहाँ का जीरो आएगा, पाई पे जीरो आएगा, मतलब ये वन है। देन यहाँ से फिर जीरो आएगा, ये कितना है, टू है। यहाँ से फिर जीरो आएगा, ये कितना है, थ्री है। यहाँ से फिर जीरो आएगा, ये कितना है, फोर है। यहाँ से फिर जीरो आएगा, ये कितना है, फाइव है। ओके, देन हम लोग इसका ग्राफ बनाएंगे pi x by two, y is equal to pi by two x. तो ये ओरिजिन से एक लाइन पास करेगा, स्लोप एग्जैक्टली कितना होगा हमें नहीं पता है, लेकिन हम बोलेंगे ठीक है ऐसे तो कुछ जाएगा line. Okay, so this line is y is equal to pi by two x. Then अब आगे देखते हैं कहाँ कहाँ पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ रहा है। यहाँ पे, यहाँ पे एफ डैश एक्स जीरो होगा, एक तो एग्जैक्टली यहाँ होगा लेकिन इसको इंक्लूड करना नहीं है, तो हम लोग पॉइंट को पहले ये करते हैं मार्क, एक यहाँ, एक इधर, एक इधर, एक इधर। पहले इसी चार पॉइंट को लिखते हैं। सपोज दिस पॉइंट इज कुछ भी, एक्स वन वाई वन अभी हमें तो नहीं पता है, तो मैं अल्फा ले लेता हूँ। सपोज दिस इज अल्फा वन, ये वाला पॉइंट इज अल्फा टू, ये वाला एग्जैक्टली नीचे आया अल्फ़ा थ्री, ये वाला एग्जैक्टली नीचे आया अल्फ़ा फोर। चलो चार ले लिया, इतने में तो काफ़ी है, तुरंत पता चल जाएगा सब कुछ। Alpha one, alpha two, alpha three, alpha four. Okay, अब देखना मैं साइन चेंज देख रहा था, किसका किसका साइन चेंज देखना है, इस क्वांटिटी का, इस क्वांटिटी का मुझे साइन चेंज देखना है। तो इस क्वांटिटी में टेन में बनाता हूँ क्योंकि tan and pi x by two में लोचा है जो भी है। तो I can say कि भाई कॉस पाई एक्स अगर मैं कॉमन ले लूँ, ठीक है, तो ये बनेगा pi x minus two times sine upon cos tan pi x. Okay, इस टू को भी कॉमन ले लूँ मैं, तो इधर बाई टू किया, इधर टू, इधर यहाँ वन, ठीक है। अब देखो, अब मैं साइन चेंज बहुत ही आसानी से देख पाऊंगा। एक्स क्यूब, एक्स क्यूब तो हमेशा पॉजिटिव रहेगा, क्यों? क्योंकि x is always greater than zero, तो इसके बारे में सोचना ही नहीं है। एफ डैश एक्स का साइन चेंज देख रहे हैं हम लोग, बहुत इंपॉर्टेंट, ये देख लिया काम खत्म, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। ये वाला चीज़ पॉजिटिव। अब इस क्वांटिटी के बारे में देखो, ये और ये, इसका साइन चेंज तो हर इंटरवल में बता सकते हैं तुरंत हम लोग। पहले इसका साइन चेंज देख लेते हैं। तुम सोचो पाई एक्स कॉस के बारे में, जब जीरो से वन बाई टू तक जाओगे, जब जीरो से वन बाई टू तक जाओगे तो कॉस के अंदर वाला जो एंगल होगा जीरो से पाई बाई टू तक जाएगा, जीरो से पाई बाई टू तक में पॉजिटिव। तो इस केस में मैं रीज़न दिखाते जा रहा हूँ, इस रीजन में कॉस वाला चीज़ पॉजिटिव, और वन बाई टू से वन में जाओ तो ये पाई बाई टू से पाई में जाएगा, उसमें ये वाला चीज़ नेगेटिव, ठीक है। Then one से थ्री बाई टू में जाओ, वन से थ्री बाई टू मतलब पाई से थ्री पाई बाई टू, फिर से नेगेटिव, मतलब ये पूरा का पूरा रीजन में नेगेटिव। Then three by two से टू में जाओ तो थ्री बाई टू से टू में जाओगे तो फोर्थ क्वाड्रेंट इसमें पॉजिटिव, थ्री बाई टू से टू वाले में पॉजिटिव, ओके। तो यहाँ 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 पॉजिटिव आया है, इस रीजन में वन बाई टू से वन वाले में नेगेटिव आया है, वन से थ्री बाई टू वाले इस रीजन में पूरा नेगेटिव आया है, इस रीजन में फिर से पॉजिटिव, इस रीजन में नेगेटिव। ये ठीक है, ठीक है, देख लेंगे इसका तुरंत। अब इसके बारे में तो मुझे पता है, तो मैं क्या करता हूँ, एक एक इंटरवल लेता हूँ, जहाँ जहाँ जीरो हो रहा है उसके आगे पीछे देखना है मुझे। तो मैं अगर देखो तो भाई कॉस ही अपना साइन चेंज कर रहा है, कॉस ही वन बाई टू पे ही पहले साइन चेंज हो रहा है, ठीक है। तो तुम देखोगे यार, मैं नंबर लाइन बनाता हूँ, इससे तुम्हें फटाफट क्लियर होगा। जब नंबर लाइन बनाऊंगा तो तुम देखना क्या क्या डालूंगा मैं, यहाँ वन बाई टू डालूंगा, यहाँ वन डालूंगा, इधर कहीं अल्फ़ा वन डालूंगा, देन थ्री बाई टू डालूंगा, देन मैं टू डालूंगा, then I will say alpha two आएगा, देन फाइव बाई टू डालूंगा, देन मैं थ्री डालूंगा, देन अल्फ़ा थ्री डालूंगा, देन मैं इधर फोर डालूंगा, सॉरी सेवन बाई टू डालूंगा, देन फोर डालूंगा, देन अल्फ़ा फोर डालूंगा, ठीक है, ऐसा कुछ चलेगा। ओके, अब इसको एनालाइज करते हैं। तुम सोचो जीरो भी इधर है, ठीक है, जीरो से हाफ में, जीरो से हाफ में क्या सिचुएशन चल रहा है। जब जीरो से हाफ में जाते हो तो ये वाला क्वांटिटी पॉजिटिव है एंड जीरो से हाफ में टेन का ग्राफ ऊपर है इसके ग्राफ से, this means this quantity is negative, तो positive into negative is negative, इस पार्ट में नेगेटिव। वन बाई टू से वन में फिर से ये नेगेटिव है एंड ये भी नेगेटिव है, तो ओवरऑल ये पॉजिटिव। देन वन से अल्फा वन में, वन से अल्फा वन में अभी तक ये वाला क्वांटिटी नेगेटिव है, वन से अल्फा वन में ये वाला क्वांटिटी नेगेटिव एंड वन से अल्फा वन के बीच में कॉस पॉजिटिव, तो ओवरऑल ये नेगेटिव, ठीक है। अच्छा, वन बाई टू से वन में क्या हुआ, वन बाई टू से वन में, सॉरी वन बाई टू से वन में तो ये पॉजिटिव है, दिस ग्राफ इज ऊपर देन दिस ग्राफ, तो वन बाई टू से वन में ये पॉजिटिव एंड वो वाला नेगेटिव, तो ये नेगेटिव है ना। वन से अल्फा वन में क्या हुआ फिर, वन से अल्फा वन में यार फिर से वो वाला चीज़ पॉजिटिव लेकिन ये नेगेटिव, तो ये नेगेटिव, ये क्या हो रहा है। एंड जीरो से वन बाई टू में ये क्वांटिटी नेगेटिव एंड ये क्वांटिटी पॉजिटिव, तो ओवरऑल नेगेटिव। अल्फा वन पे कुछ चेंज आने वाला है शायद, देखना अल्फा वन पे चेंज आएगा। अल्फा वन से थ्री बाई टू में, अल्फा वन से थ्री बाई टू में जैसे ही गए, ये वाला क्वांटिटी हो गया नेगेटिव एंड ये वाला क्वांटिटी भी नेगेटिव था, तो यहाँ ये पॉजिटिव आ गया। ओके, देन थ्री बाई टू से टू वाले पार्ट में गए, थ्री बाई टू से टू वाले पार्ट में ये बड़ा है टेन से, ये बड़ा है टेन से, तो ओवरऑल ये पॉजिटिव, लेकिन थ्री बाई टू से टू में कॉस वाला चीज़ भी पॉजिटिव, तो ये भी पॉजिटिव। ओके, देन टू से आगे चलो, टू से अल्फ़ा टू में क्या होने वाला है, टू से अल्फ़ा टू में ये पॉजिटिव, ये वाला चीज़ पॉजिटिव, एंड टू से अल्फ़ा टू, तुम तो ऐसे सोचो टू से five pi by two first quadrant, तो cos positive, positive into positive positive. Okay, then alpha two से फाइव बाई टू में क्या हो रहा है, अल्फ़ा टू से फाइव बाई टू में ये वाली क्वांटिटी हो गई नेगेटिव, लेकिन ये वाला क्वांटिटी अभी पॉजिटिव, तो ये negative. Okay, then five by two से थ्री कॉस वाला चीज़ नेगेटिव, कॉस वाला चीज़ नेगेटिव, एंड फाइव बाई टू से थ्री में ये वाला चीज़ पॉजिटिव, तो ओवरऑल ये नेगेटिव। ओके, देन थ्री से अल्फ़ा थ्री में फिर से वही पैटर्न चलेगा बेसिकली। थ्री से अल्फ़ा थ्री में क्या होगा, तो हम बोलेंगे ये वाला तो अभी भी पॉजिटिव है, लेकिन थ्री से अल्फ़ा थ्री बेसिकली थ्री से ये थ्री से सेवन बाई टू सोचो, थ्री पाई से सेवन पाई बाई टू तक सोच रहे हो, है ना, तो six pi by two, four five pi by two, six pi by two से seven pi by two, cos negative, तो यहाँ पे नेगेटिव, फिर से यहाँ अल्फ़ा इसके आगे पॉजिटिव, ऐसा चलेगा, ठीक है। तो मुझे दिख रहा है यार कि इधर डिक्रीजिंग, इधर डिक्रीजिंग, यहाँ पॉजिटिव, देन यहाँ पॉजिटिव से नेगेटिव, देन यहाँ नेगेटिव से पॉजिटिव, देन यहाँ पे अल्फ़ा फोर पे आएगा ऐसा, ठीक है। तो मैं बोल सकता हूँ अल्फ़ा वन, अल्फ़ा थ्री, अल्फ़ा फाइव, ये जितने भी पॉइंट्स है ये पॉइंट्स ऑफ लोकल मिनिमा है, and alpha two, alpha four, alpha six, ये सब जितने भी है क्या कितने हैं, points of local maxima. Okay, यहाँ तक क्लियर है। इससे मुझे पता चल गया X one Y one, X two Y two सब। अब कौन सा सबसे ईजी है, तो पहले तो एक्स वन वाई वन वाला ईजी है। एक्स वन वाई वन, अब मुझे पता है यार लोकल मिनिमा मतलब ये बेसिकली अल्फ़ा वन मेरा वाई वन है, है ना, this is Y one is alpha one and X one is alpha two. अब बताओ कौन बड़ा है, तो ऑब्वियस सी बात है X one is greater than Y one है, लेकिन यहाँ बोला X one is less than Y one, तो पहला ऑप्शन कट हो गया। देन इसके बारे में देख लेते हैं, X N belongs to X N, X क्या है मैक्सिमा वाला, तो अल्फ़ा टू, अल्फ़ा फोर, अल्फ़ा सिक्स, ये सब किस रेंज में बिलोंग कर रहा है देख लो। अल्फ़ा टू बिलोंग्स टू टू से फाइव बाई टू, टू से फाइव बाई टू के बीच में, n is equal to one डाला टू से five by two, n is equal to डालेंगे तो ये फोर से चार नौ आठ एक नाइन बाई टू, फोर से नाइन बाई टू के बीच में अल्फ़ा फोर आएगा, ऑब्वियस सी बात है आ भी रहा है, ठीक है। तो ये वाला केस सही हो गया, X N belongs to this interval. अब चलते हैं X N minus Y N greater than one, X N minus Y one का magnitude, X N minus Y one मतलब अल्फ़ा टू माइनस अल्फ़ा वन का मैग्नीट्यूड हमेशा वन से बड़ा होगा, मतलब ये डिस्टेंस के बारे में बात कर रहे हैं, ये डिस्टेंस वन से बड़ा होगा, देखते हैं होगा कि नहीं।
तुम ये सोचो कि ये जो टेन का ग्राफ है, टेन का ये जो मूविंग कर्व है, ये तो एक पीरियोडिक फंक्शन है। अच्छा, पीरियोडिक फंक्शन है तो इसका कुछ पीरियड होगा, तो ऑब्वियस सी बात है कितने टाइम के बाद ये रिपीट कर रहा है, तो वन बाई टू से three pi by two, that is one interval में ये रिपीट कर रहा है, है ना। ओके, तो this means इस पॉइंट पे कोई भी पॉइंट लो, इस पॉइंट पे कोई भी पॉइंट लो, हॉरिजॉन्टली ज्वाइन कर दो, ये डिस्टेंस कितना होने वाला है, हमेशा वन होने वाला है। तो यहाँ पे अल्फा वन कोई पॉइंट ले लिया, इसको हॉरिजॉन्टली यहाँ ज्वाइन किया, तो ये डिस्टेंस कितना होने वाला है, तुम बोलोगे वन होने वाला है। तो ऑब्वियस सी बात है ये डिस्टेंस उससे थोड़ा ज़्यादा ही होगा, तो ये डिफरेंस जो है वन से बड़ा है, बोलेंगे हाँ, तो ये डिफरेंस वन से बड़ा है। Then x n plus one minus x n, तो फिर से वही चीज़, अल्फा वन ये वन हो गया किसके किसके बीच में, एक्स एन प्लस वन मतलब अल्फा टू अल्फा फोर के बीच में बोल रहे हैं। तो फिर से ठीक है, अल्फा टू से यहाँ गए वन यूनिट, यहाँ गए एक और यूनिट, ठीक है, ओके, दो यूनिट हो गया, तो ये दो से तो बड़ा ही है, तो ये भी सही हो गया, तो ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो देखा क्वेश्चन में बस दिमाग कहाँ लगाना था, इस पार्ट में कि मैक्सिमा मिनिमा ढूँढने में तुम्हें गलती नहीं करना है। मैक्सिमा मिनिमा तुमने ढूंढ लिया, हो गया। अब एक और क्वेश्चन, बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। देखो अब ऐसे लिमिट्स आ जाए तो तुमने देखा होगा कि ऐसा एक लिमिट आया हुआ है ऑलरेडी, ठीक है, ऑलरेडी जेई में आया हुआ, और इस टाइप के क्वेश्चंस आते रहते हैं जेई में। अब तुम्हें देखना है, बस इसको एनालाइज करना है तुम्हें, हर एक पार्ट को अगर तुमने एनालाइज कर लिया ना, क्वेश्चन बन जाएगा। तुम सोचो जब भी ऐसा n tending towards infinity type question आता है लिमिट में, एंड ये सब समेशन वमेशन रहता है, तो किससे बनता है, सबसे पहले तुम्हें बात यही क्लिक करनी चाहिए। तो किससे बनता है, तुम बोलोगे सर ये तो समेशन इंटीग्रेशन वाले से बनता है, ठीक है, ओके। तो तुम्हें बस वही फाइंड आउट करना है किस चीज़ का r by n one by n generate हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो आर बाय एन जनरेट करने की कोशिश करते हैं, बेसिकली समेशन लिखने की कोशिश करते हैं, ओके। तो मैं फिर से उसको रिपीट करूंगा लिखने के लिए। I will say कि ठीक है, limit n tending towards infinity है, देखते हैं मुझे क्या क्या दिख रहा है, एकदम बेसिक से सोचेंगे। ऊपर वन पे पावर कुछ नहीं है तो ये इसको ऐसा बोल सकते हैं वन पावर वन बाई थ्री है, ठीक है, क्योंकि अगला वाला टर्म पे पावर वन बाई थ्री है, थ्री पे पावर भी वन बाई थ्री रहा होगा, इसी तरीके से एन पे पावर भी वन बाई थ्री रहा है। अब एन पे पावर सेवन बाई थ्री है, एन पे पावर वन बाई थ्री अलग उठा लूँ एंड एन पे पावर सेवन बाई थ्री है, तो इधर सिक्स बाई थ्री बचा होगा, डेट इज एन स्क्वायर। तो I can say उसको मैं डिवाइड कर पाऊंगा अलग अलग से, एन पे पावर वन बाई थ्री, एन पे पावर वन बाई थ्री, एन पे पावर वन बाई थ्री, ठीक है। तो सेवन बाई थ्री जो पावर था उसका एन स्क्वायर तो यहाँ बच ही गया। अब इसको देखते हैं ध्यान से, इस ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ है।
यहाँ पे नीचे क्या लिखा हो तो one upon a n plus one का whole square plus one upon a n plus two का whole square plus one upon a n plus n का होल स्क्वायर। देखो ध्यान से, अब ये लिमिट 54 गिवन है, ठीक है, इसको बाद में इक्वेट कर देंगे 54 से, पहले लिमिट तो कैलकुलेट कर लें। ओके, अब मुझे कुछ चमका यार, ये one upon a n plus one में एन कॉमन निकाल लूँ तो n square a plus one by n बन जाएगा। सिमिलरली दूसरे वाले में से एन कॉमन निकालो तो n square a plus two by n बन जाएगा, एकदम आर बाय एन के फॉर्म में आ रहा है, n square a plus n by n बन जाएगा। ओके, मतलब सबसे एन स्क्वायर अगर कॉमन निकाल लूँ, सब में से एन स्क्वायर कॉमन निकाल लूँ, ऊपर तो देखो ऊपर ऑलरेडी आ चुका है जो भी आना था, ठीक है, अभी नीचे वाले को मैनिपुलेट कर रहे हैं, तो एक तरीके से तुम एन स्क्वायर को अंदर ले जा रहे हो, ठीक है, एन स्क्वायर को अंदर ले जा रहे हो तो नीचे वाला एग्जैक्टली क्या बन रहा है पता है, फिर से मैं लिख रहा हूँ इस चीज़ को, limit n tending towards infinity one upon n to the power one by three plus two upon n to the power one by three plus three upon n to the power one by three plus n upon n to the power one by three. ऊपर वाला मस्त एकदम चल रहा है, नीचे वाले में एन स्क्वायर बाहर ले गया तो ये बन गया one upon a plus one by n का whole square, one upon a plus two by n का होल स्क्वायर, इसी तरीके से one by a plus n by n का होल स्क्वायर। ये एग्जैक्टली समेशन के फॉर्म में लिखा हुआ है, लेकिन अब देखो बच्चे क्या सोचते हैं कि ऊपर नीचे पूरा एक आर बाई वन के फॉर्म में आ जाए, लेकिन ये पूरा आ नहीं रहा है, ये अलग समेशन चल रहा है नीचे वाला, ऊपर वाला अलग समेशन चल रहा है। This means हमें इस क्वेश्चन को थोड़ा सा अलग तरीके से सोचना होगा। ऊपर में लिखा हुआ है summation r is equal to one से एन तक r by n to the power one by three, and नीचे अलग लिखा हुआ है summation r is equal to one से एन तक one upon a plus r by n का होल स्क्वायर। अब दोनों अलग लिखा हुआ है, दोनों में वन बाय एन नहीं है, तो दोनों में अलग से one by n one by n multiply कर दिया। इससे फ़ायदा क्या हुआ, दोनों में अलग अलग लिमिट लग गया एंड दोनों को इंटीग्रेशन में कन्वर्ट कर दिया। ऊपर वाला बन गया integration r is equal to r by n को वन लिया तो इन्फिनिटी को जा रहा है तो zero and one, r by n को एक्स लिया, एक्स की power one by three d x, ऊपर वाला क्लियर। नीचे वाले को देखना, नीचे वाला लिखा हुआ है इंटीग्रेशन जीरो से one, one upon a plus x का होल स्क्वायर, इंटीग्रेशन खत्म। ये दोनों इंटीग्रेशन हमें करने आता है, बहुत ईजी है। तो इंटीग्रेशन देखो, x to the power one by three का integration is x to the power one by three plus one divide by one by three plus one, limit लगाएंगे जीरो से वन। नीचे one upon a plus x the whole square, तो ये तो लिखा हुआ है ए प्लस एक्स की पावर माइनस टू, तो a plus x to the power minus two plus one upon minus two plus one, ठीक है, तो minus of one upon a plus x है, ठीक है, ये minus of one upon a plus x लिखा हुआ है, एग्जैक्टली सेम ही लिखा हुआ है ना, हाँ ठीक है। This is minus of one upon a plus x.
जीरो से वन, ठीक है। ऊपर लिमिट रखेंगे, ऊपर लिखा हुआ three plus one four by three, x to the power four by three, and ये भी है फोर बाई थ्री, ठीक है। वन रखोगे तो ये थ्री बाई फोर आएगा, जीरो रखोगे जीरो, तो ऊपर वाला थ्री बाई फोर आ गया, नीचे वाले में वन रखोगे तो आएगा minus of one upon a plus one, ठीक है, माइनस फिर से minus one plus one upon a plus zero, ठीक है, एग्जैक्टली ये आ गया। इसको इक्वेट करना है फिफ्टी फोर से, तो हो गया, इजी है अब तो। Three by four times one by a minus one by a plus one is equal to fifty four, तो यहाँ से थ्री से कटेगा, थ्री वन जा थ्री, ठीक है, एटीन एंड हो गया। अब क्या करें, कर लेते हैं जो भी करना है। Cross multiply one by a minus one by a plus one is equal to आ रहा है वन बाई फोर इंटू एटीन, ठीक है। तो यहाँ से a plus one minus one minus a divide by a into a plus one is equal to one by four into six into three, ठीक है, इसको देख लेंगे आगे। ऊपर आ गया one by a into a plus one is equal to one by, अब इसको ध्यान से देखो तो इसको अगर मैं करूँ तो क्या लिखा हुआ है, सिक्स इंटू थ्री या नाइन इंटू टू, हाँ तो ये एट इंटू नाइन लिखा हुआ है, एट इंटू नाइन है ना, हाँ तो आ गया। ए की वैल्यू कितनी आ गई, एट, ए की वैल्यू कितनी आ गई, eight. Then the possible value of a are, लेकिन ये तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, दो दो आंसर आएगा, तो ठीक है, seventy two is equal to a square plus a, तो a square plus a minus seventy two is equal to zero, nine eight, तो नाइन डालेंगे तो नानवा इक्यासी, एट डालेंगे तो एट एट चौंसठ प्लस आठ बहत्तर, तो a minus eight into a plus nine is equal to zero, a is equal to eight comma minus nine, eight comma minus nine, eight comma minus nine भैया, इजी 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 इजी, ठीक है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगा रहे हम लोग, आसानी आसानी से हो जा रहा है, ठीक है। बस तुम्हें दिख रहा हो कैलकुलेशन चल रहा है, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्चुअली डिफिकल्ट नहीं है, तो चलेगा, है ना, मचा देंगे हम लोग, मचा देंगे, और क्या ही करना है। अब ये क्वेश्चन देखो ईजी है बहुत, जैसे ही ऐसा है मैंने बार बार सिखा दिया, इस टाइप का हो तो क्या लगता है, न्यूटन लेबनिट्स। न्यूटन लेबनिट्स इतना इंपॉर्टेंट है कि हर साल एक क्वेश्चन आएगा, फिक्स है, लिख लो।
Small f x define किया गया, कैपिटल एफ एक्स इस तरीके से डिफाइन किया गया। कैपिटल एफ का लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा पूछा है, तो ऑब्वियस सी बात है कैपिटल एफ डैश एक्स मुझे चाहिए। Capital F dash x exactly f x के बराबर होगा, न्यूटन लेबनिट्स में लगेगा, ठीक है। तो वो तो है x minus one, x minus two, x minus five. तो यहाँ से दिख रहा है साइन चेंज में मुझे देखूंगा one two five plus minus plus minus, okay. Local minimum यहाँ से, यहाँ से, ओके मैं इधर बनाता हूँ, यहाँ से डिक्रीज करेगा, इधर बढ़ेगा, यहाँ से फिर से डिक्रीज करेगा, इधर बढ़ेगा, ठीक है। तो दिख रहा है एफ एस लोकल मिनिमम, क्या वन पे लोकल मिनिमम, एकदम सही बात है। F S local maximum at x zero two, एकदम सही बात है। F S two local maxima and one local minima, two local maxima नहीं, एक ही लोकल मैक्सिमा है, एंड वन लोकल मिनिमम नहीं, दो दो लोकल मिनिमम है, तो ये तो रॉन्ग हो गया तुरंत। ये कितना इजी था। Last, f x is not equal to zero for x belongs to zero five, फंसा दिया यार, फंसा दिया। F x is not equal to zero for all x belongs to zero से फाइव, ठीक है। ये ट्रू है या फॉल्स है, तो अगर मैं दिखा दूँ देयर एग्जिस्ट ए एक्स जिसके लिए है, ठीक है, लेकिन नहीं दिखा पाऊंगा, तो मैं एफ एक्स निकालने की कोशिश करूंगा बेसिकली, है ना। ओके, तो इंटीग्रेट करना पड़ेगा क्या, और तो कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है, क्योंकि मैक्सिमा मिनिमा से मैं एफ एक्स का ये नहीं बता सकता हूँ जीरो होगा नहीं होगा या होगा, ठीक है। तो देख लेते हैं। देखो स्मॉल एफ एक्स जो है उसको देख देखो x minus one, x minus two, x minus five है, इसको मल्टीप्लाई करो, ये तो x square minus three x plus two है, इसको मल्टीप्लाई किया एक्स माइनस फाइव से, तो ये अल्टीमेटली आ गया x cube minus five x square minus three x square plus fifteen x plus two x minus ten. तो ये आ गया x cube minus eight x square plus seventeen x minus ten. ये तुम्हारा स्मॉल एफ एक्स आ गया। इसका इंटीग्रेशन एफ टी का इंटीग्रेशन बेसिकली डी टी के टर्म में, तो ये टी ले लो, तो इंटीग्रेशन जीरो से x capital F x is equal to t cube minus eight t square plus seventeen t minus ten का इंटीग्रेशन डी टी के साथ। तो this is t to the power four by four minus eight into t cube by three plus seventeen t square by two minus ten t integration zero से x, this is F x. तो कैपिटल एफ एक्स मेरे पास आ गया x to the power four by four minus eight x cube by three plus seventeen x square by two minus ten x. Okay, so ये मुझे दिख रहा है x is equal to zero पे एग्जैक्टली जीरो है, ठीक है। So f x is equal to सब में x common, x cube by four minus eight eight x square by three plus seventeen x by two minus ten. Okay, ये आ गया हमारा क्यूबिक इक्वेशन। अब देखो इसको मुझे विजुअलाइज करना है, ठीक है, इसको मुझे विजुअलाइज करना है। तो व्हाट आई कैन से, ये तो बाई क्वाड्रेटिक है, पावर फोर है इसका, तो इसको डिफ्रेंशिएट, ये या तो ऊपर ही रहेगा हमेशा या तो हमेशा नीचे ही रहेगा, ऐसा हो सकता है, ठीक है, it can be there. Okay, तो if I will see f x is zero से फाइव में ही देखना है मुझे, तो मैं एफ ऑफ जीरो देख रहा हूँ, जीरो, लेकिन जीरो तो है ही नहीं अपने डोमेन में। एफ ऑफ वन जहाँ मैक्सिमा मिनिमा है, मैक्सिमम वाला ही देख लेता हूँ मैं। टू पे क्या हो रहा है, एफ ऑफ टू निकाल लो, एफ ऑफ टू, तो two times two cube eight by four minus eight into four by three plus seventeen into two by two minus ten. इसको सिंप्लीफाई करो, सिंप्लीफाई करोगे तो एफ ऑफ टू एग्जैक्टली आ जाएगा two times two minus thirty two by three plus seventeen minus ten, ठीक है। ये कितना आ रहा है देखो, two times seventeen plus two nineteen, nineteen minus ten nine minus thirty two by three, तो ये twenty seven minus thirty two by three, एकदम एक नेगेटिव वैल्यू आ रहा है। सोचो, तुम सोचो अब, सी सिंपल सी बात है, बहुत ईजी हो गया ना क्वेश्चन। अब जीरो पे जीरो था, जीरो पे फंक्शन जीरो था, उसके बाद नीचे आया मिनिमम बनाया, टू पे उसको मैक्सिमम होने का मौका मिला लेकिन वो भी नेगेटिव ही रह गया, फिर से वो नीचे ही चला गया, नेगेटिव रहा, फाइव पे वो फिर से मिनिमम हो गया। इस बीच में तो वो बेचारा कभी जीरो हो ही नहीं पाएगा, इस बीच में वो कभी जीरो हो ही नहीं पाएगा, ख़त्म। हेंस ये ट्रू है। ओके, चलो next question, last question, last question easier side पे था, फिर से देखो बोला गया है लेट एल वन एक लाइन है, इस पे तो पॉइंट बहुत ईजी है, lambda comma zero comma zero, इस पे पॉइंट है zero comma mu comma one. देखो फंसाया गया, के पहले दिया, मैं भी अभी गलती कर रहा था, ठीक है, zero comma mu comma one, okay, I one comma one comma mu, ठीक है, तीनों लाइन का पॉइंट ले लिया। Are given for which point Q and L two, ये क्यू पॉइंट है, can we find a point P on L one and point R on L three so that P Q R are collinear. अब पी क्यू आर अगर कोलिनियर है, this means मैं ऐसा बोल सकता हूँ P Q vector is equal to some lambda, lambda तो ऑलरेडी यूज़ कर लिया इन्होंने, म्यू भी यूज़ कर लिया, न्यू भी यूज़ कर लिया, तो T times Q R vector है ना, P Q vector is equal to T times Q R vector, क्योंकि सर तीनों के तीनों कोलिनियर है वेक्टर, तो P Q vector zero minus lambda minus lambda I cap, then mu minus zero mu k cap, sorry j cap, plus one minus zero k cap is equal to T times Q R vector one minus zero I cap plus one minus mu j cap plus nu minus one k cap. तो अब सिंपल सी बात है, कंपेयर करेंगे तो I can say minus lambda is equal to T, I cap वाले कंपेयर किया, then I can say mu is equal to one minus mu into T, then I can say one is equal to nu minus one into T. So from here I can say कि भाई minus lambda upon one is equal to mu upon one minus mu is equal to one upon nu minus one, ये हमेशा ट्रू होगा। ओके, सो यहाँ से अब म्यू मुझे किसके बारे में पता करना है, there exist a point Q, Q एक पॉइंट मतलब म्यू के बारे में मुझे आइडिया चाहिए, एंड जहाँ पे lambda belongs to real number है, nu belongs to real number. देखो देखो जब लैम्डा रियल नंबर को बिलोंग करेगा तो ये वैल्यू भी रियल नंबर को बिलोंग करेगी, ठीक है। लैम्डा रियल नंबर को है तो उसका नेगेटिव भी रियल नंबर को है। अच्छा, न्यू रियल नंबर को है तो तुम ये बोल सकते हो कि भाई ये सिर्फ वन पे डिफाइंड नहीं होगा, एंड वन पे एग्जैक्टली कहाँ जा रहा है, इन्फिनिटी। तो ये जो है ऑल रियल नंबर एक्सेप्ट क्या होगा, ऑल रियल नंबर की वैल्यू ले लेगा एक्सेप्ट जब वन पे, देखो लीनियर अपॉन लीनियर का हमें रेंज पता होता है, लीनियर अपॉन लीनियर का रेंज तुरंत याद रखने बोला जाता है, A x upon B C x upon D का डोमेन मतलब बोलेगा तो all all real number minus minus D upon C, लेकिन अगर रेंज इसका बोले तो all real number minus A upon C, है ना, all real minus A upon C. अब सिंपल सी बात है भैया, देखो तो इसका ऑल रियल नंबर में ए, ए तो जीरो है वहाँ तो जीरो यहाँ, okay this means mu upon one minus mu. लेकिन मुझे एग्जैक्टली अगर म्यू मिलता ना तो म्यू की वैल्यू डायरेक्टली मज़ा आ जाता, ठीक है।
It is, it should not be equal to zero, तो mu should not be equal to zero, यहाँ से ये पता चल गया, ठीक है। एंड वन माइनस म्यू डिफाइन नहीं होना चाहिए, mu should not be equal to one also, ठीक है। तो म्यू जीरो वन नहीं हो सकता, इसके अलावा म्यू कुछ भी चलेगा। म्यू जीरो वन नहीं हो सकता, इसके अलावा कुछ भी चलेगा। सोचो तो जब जीरो होता है तो ये जीरो जीरो वन बनता तो सिर्फ के कैप, ये नहीं हो सकता है। म्यू वन भी नहीं हो सकता, मतलब J cap plus K cap ये भी नहीं हो सकता है। इसका मतलब ए और सी हो सकता है, बस ख़त्म। ये इजी क्वेश्चन था। तो यहाँ पे यार हमारा paper 2 का सेक्शन 2 कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। Paper 2 का सेक्शन 2 कंप्लीट हो जाता है। Paper 2 को हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। तो मैं अब तुम्हें बता देता हूँ, जो भी ये JEE का एग्जाम है अपना 2021 थर्ड अक्टूबर को, ठीक है। इसके पहले मैं JEE 2019 तक के सारे पेपर सॉल्व कर लूँगा। मतलब अब बेसिकली सेक्शन 2 बचा हुआ है, उसके बाद ईजी वाला, तो इतना तो सॉल्व करूँगा। मैं ये कंफर्म नहीं बता सकता हूँ तुम्हें कि मैं JEE 2020 भी कवर करूँगा, 2020 में भी स्टार्ट कर दूँ, लेकिन कवर करूँगा कि नहीं। तो अब तुम्हें जो बात रखने वाली इंपॉर्टेंट बात है एग्ज़ाम के पहले, तुम्हें क्या करना है, सारे पी वाई क्यू से जो भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, इंपॉर्टेंट फार्मूले रट, रटे हैं या फिर समझे हैं, उसको पूरा कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग कर लेना है, ठीक है। कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग कर लेना है ताकि पी वाई क्यू जैसा ही कुछ क्वेश्चन आए तो तुम्हारा सॉल्व हो जाए। पी वाई क्यू करना है। देन सेकेंड पॉइंट, अभी तुम्हें क्या करना है, और कुछ भी नया टॉपिक पे फोकस नहीं करना है। No new topic, no new topic, एक भी नया टॉपिक पे तुम्हें फोकस करना ही नहीं है। जो तुम्हारे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है उसको एनालाइज करो, जो तुम्हारा वीक पॉइंट है उसको एनालाइज करो, ताकि तुम जब एग्जाम देने जाओ तो तुम्हें पता हो कि ये मेरा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, ये मेरा वीक पॉइंट है, तो इस पॉइंट को मैं बाद में अटेम्प्ट करूंगा, जो भी स्ट्रॉन्ग पॉइंट है उसको मैं फटाफट अटेम्प्ट करके अच्छे मार्क्स स्कोर कर लूँगा। ओके, देन जो भी बचे हुए टाइम है उसमें और टाइम यूटिलाइज करना है, तुम फार्मूले रिवीजन करो, फार्मूला जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूले है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स में सबको रिवाइज करो, ठीक है। सारे फार्मूले रट्टा मार लो, बस इतना काम कर लो, फुल कॉन्फिडेंस के साथ जाओ एग्जाम में। स्ट्रेटेजिकली मैंने क्या बोला, अभी स्ट्रेटेजी पे ज़्यादा फोकस करो। ये जो टाइम है ना, इस टाइम में खूब स्ट्रेटेजी बनाओ, दो चार प्लान बना के चलो, plan A, plan B, plan C. ऐसा नहीं है कि paper 1 ख़राब चल गया तो paper 2 ख़राब कर लिया या फिर कुछ, ठीक है। पैनिक होने का ही नहीं है। सपोज किसी का paper 1 बहुत गंदा चला गया, paper 2 से भी सिलेक्शन हो सकता है। मेरे साथ एग्जैक्टली सेम हुआ था, मेरा जो है paper 1 में मार्क्स 60 मार्क्स आया था, ठीक है, लेकिन paper 2 में मैंने मचा दिया था, ठीक है। तो ओवरऑल तुम्हें बस ये समझना है कि डिपेंड नहीं करता है कि paper 1 में अच्छा मार्क्स आया, paper 2 में अच्छा मार्क्स आया। हो सकता है paper 1 किसी के लिए डिफिकल्ट हो, हो सकता है paper 2 किसी के लिए डिफिकल्ट हो, सब कुछ डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन। तो तुम्हें किसी से कंपेयर करना ही नहीं है खुद को, खुद का पढ़ाई करो, खुद का लेवल जानो, उस हिसाब से जाके मचा के आओ। चलो पढ़ते रहो, ऑल द बेस्ट।